आज मैं आपको curve display curve mobile phone में इंस्टॉल करके दिखाने वाला हूँ। ये Realme 11 Pro Plus 5G ये कर्व डिस्प्ले है। तो चलिए मैं आपको फटाफट अप्लाई करके बताता हूँ कि कैसे अप्लाई किया जाता है कर्व डिस्प्ले। तो सबसे पहले आप जो है कर्व डिस्प्ले के जो किट आते हैं इसमें दिए होते हैं स्पीकर और भी जो जो जैक है उसको आप पेस्ट कर ले, क्योंकि इसमें ग्लू होते हैं, ग्लू इसमें जाए नहीं, इसलिए ये सब जो है सेफ्टी के लिए दिए होते हैं, ये सबको पेस्ट कर लीजिए। ये जो कर्व डिस्प्ले के जो टेम्पर ग्लास के जो किट आते हैं, इसमें आपको एक यूवी लाइट दिए होते हैं, एक ग्लू दिए रहते हैं और ये साफ करने के डिस्प्ले के क्लीन करने के लिए ये पेपर दिए होते हैं। तो सबसे पहले आप क्या करें कि आप इसके जितने भी मतलब जो है इसके ऊपर डस्ट वगैरह सब है उसको हटा ले, पोंछ ले अच्छी तरीके से। और उसके बाद जो है ये इसके अंदर ग्लू होते हैं, ये डिस्प्ले सेट करने के लिए ये किट में दिए होते हैं, सारे ग्लू आप इसमें डाल ले। और इसमें ध्यान रखना है कि बबल नहीं बने, सारे ग्लू जो है डाल ले। और इसमें जितने डिस्प्ले को ग्लू चाहिए उतने ही मात्रा में इसमें ग्लू दिए जाते हैं। उसके बाद आप डिस्प्ले के ये प्लास्टिक हटा लें, रिमूव कर लें। उसके बाद आप इसे रख दें। और इसे प्रेस नहीं करना है, बस खाली इसे रख देना है। और ये जो ग्लू जो है ये अपने आप जो है सारे एयर को रिमूव कर देगी दो से तीन मिनट में। और डिस्प्ले को आप सिर्फ मतलब जो साइड से इसे पकड़ कर रखना है, जिस एंगल पे आपको सेट करनी है अच्छा से आप जो है चारों बगल एंगल मिला करके ये देखिएगा, ये धीरे धीरे एयर जो है इसमें अपने आप रिमूव होने लगेंगे इसमें ग्लू के कारण। और इसलिए जो है ये देखिए ये यूवी लाइट है, यूवी लाइट से अब आपको जो है इसे चारों ओर जो है इसे दिखाना है। ये यूवी लाइट है डिस्प्ले अच्छे तरह से इसके ऊपर सेट हो जाएगी यूवी लाइट, और प्रेस नहीं करना है बस। और ग्लू जो है, ग्लू के जो ग्लू जो इसमें डालते जो है तो इसमें ध्यान रखना है कि बबल ना हुए। ये यूवी लाइट से चारों कोना इसे आप इसलिए जो है ये वो किट में जो है स्पीकर जैक, ईयरफोन के जैक पेस्ट करने के लिए दिए जाते हैं, क्योंकि ग्लू नहीं जाए, क्योंकि ग्लू से डिवाइस ख़राब होने की चांस रहती है। Thanks दोस्तों, इसी तरह।